नमस्कार जी मैं आज एक बहुत बड़ा एलान करने जा रहा हूँ जैसा कि सब को पता है कि आमादियू पार्टी सच्चे दिल से इमानदार पार्टी है आमादियू पार्टी एक एंटी करॉप्शन अंदोलन से निकली हुई पार्टी है और आमामी पाटिए की दिल ये और पंजाब की सरकारें हमें एक पैसे की भी हेरा-फेरी परदाश्ट नहीं करेंगे जब मैं पंजाब में चुनाफ परचर करता था गाउंगाउं जाता था कस्मों में जाता था तो लोगों के चेहरे पर मैं एक उमीद देखता था। लोगों की आँखों में एक उमीद मुझे नजर आती थी कि शायद कोई आएगा जो हमें ब्रिष्टाचार की इस दलदल से बचाएगा। पैसे के भी हेरा-फेरी ब्रदाश नहीं करेंगे। चाहे वो अपने हों हेरा-फेरी करने वाले चाहे बेगाने हों। इसी सिल्सले में मेरे ध्यान में एक केस आया कि मेरी सरकार का पंजाब सरकार का कैबिनेट मंत्री अपने डपार्टमेंट में टेंडर और बाकी खरीद फ मीडिया के पास इसकी कोई जानकरी नहीं, विरोधियों के पास इसकी कोई जानकरी नहीं, मैं चाहता तो इसको दबा सकता था, अगर मैं ऐसा करता तो मैं लाखों करोड़ों पंजाबियों का दिल तोड़ता जिन्होंने मुझे पर यकेन किया, तो मैं अपनी पार्टी की जो प्टर बिजे सिंगला जो कि सिहत मंत्री है पंजाब में कैबिनेट में थे जब मैंने उनको ये सबूत दिखाए तो उन्होंने अपना गुना कबूल भी किया तो हम चाहे अपने हों चाहे बेगाने हों जीरो टॉलरेंस है हमारी रिश्वत खोरी के खिलाफ मैं सबको कहना चाहता हूँ कि अब सिस्टम बदल गया है चाहे आप अफसर हो चाहे पंजाम में किसी राजनीतिक पदपर हो चाहे बिपक्ष में हो चाहे सरकार में हो अब सिस्टम बदल गया है अब एक रुपे की भी हेरा फेरी नहीं चलेगी हम एक प्रसेंट लोगों का एक प्रसेंट पैसा भी बचाएंगे लोगों की जेबों पर डाका नहीं डलने देंगे और ये इतिहास में दूसरी बार हो रहा है 75 साला इतिहास हो गया देश का अजादी को बाद 75 साल हो गया ये दूसरी बार हो रहा है इतिहास में पहले 2015 में अर्विंद केजरिवाल जी ने अपने फूड स्प्लाई मिनिस्टर को 5-6 लाकर पहिया आडियो पर मागते हुए उसी आडियो को सुनकर उनको मंत्री मंडल से ब्रखास्त किया और केज CBA को दिया और आज पंजाब सरकार ये फैसला लेने जा रही है कुछ विपक्षी पार्टियां वाले ये सवाल उठा सकते हैं कि ये देखो दो महिने में भगवांतमान की सरकार में एक कुरप्ट मंत्री पकड़ा गया मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि उस पर एक्षन भी महीं ले रहा हूँ इससे पहले कई मुख्य मंत्रियों ने ये कभूल किया था कि मेरे मंत्री मंडल में बहुत से मंत्री जो हैं माफिया से जुड़े हूए हैं और करॉप्शन करते हैं लेकिन उन्होंने कोई एक्षन नहीं लिया लेकिन आमाद्मी पार्टी कट्टर इमानधर पार्टी है हम अपने मंत्री पर सक्त एक्षन ले रहे हैं और पुलिस का मामला भी पुलिस को उसके खिलाब कारवाई करने के नर्देश भी दे रहे बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके दिल में जिनके दिमाग में ये धारना है कि ये कुरॉप्शन का तानाबाना बहुत बढ़ा है ये तूट नहीं पाएगा ये कुरॉप्शन ऐसे चलती रहेगी बिल्कुल भी ऐसा नहीं है अगर नियस सची हो सब कुछ हो सकता है अर्विन केजरिवाल जैसे भारतमा के सपूत हो जोनोंने पार्टी ही एंटी कुरॉप्शन मुव्मेंट से निकल कर बनाई और उनके साथ मेरे जैसे हजारों वतन प्रस्त सिपाही हो तो ये देश बदल सकता है भगत सिंग जी को ये कभी भी चिंता नहीं थी अजादी कैसे आएगी उनको चिंता ये थी कि अजादी के बाद देश कौन से हाथों में जाएगा कई फिर तो नहीं लूट मचेगी लेकिन हम भगत सिंग के सपनों की आजादी को घर-गर तक पहुंचाने के लिए वचनबद हैं इसी सिलसले में हमने ये एक्षन लिया है मैं फिर दुबारा कहना चाहता हूँ बिष्टाचारियों को जो देश को लूट रहे है जो गरीबों का हक मार रहे है कि जितने मर्जी कठे कर लो पैसे, हीरे, मोती मगर ख्याल इतना रहे कफन पे जेव नहीं होती सब कुछ यहीं रह जाएगा तो कुरॉप्शन फ्री कंट्री बनाना